कभी-कभी ऐसा होता है कि जो हम सोचते हैं उसके अनुकूल होता नहीं है और उसके अनुकूल जब होता नहीं है तो हम उससे दुखी हो जाते हैं। ऐसा ही नीट के रिजल्ट में देखने के लिए आया है। अभी 23 का जब नीट का रिजल्ट आया है उसमें इतनी हाई रैंक गई है जिसके बारे में कभी सोचा भी नहीं था। लेकिन जिन स्टूडेंट्स ने अपना धैर्य बना के रखा है उन स्टूडेंट्स के लिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो स्टूडेंट अपना पेशेंस खो देते हैं उनके लिए यहाँ पर प्रॉब्लम हो जाती है। हम यही मान लेते हैं कि ये ऐसा रिजल्ट क्या आ गया, हमारा तो सब कुछ खत्म हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है। अभी आपके पास में बहुत कुछ बाकी है, आप बहुत कुछ कर सकते हैं और पहले वाले स्टूडेंट्स ने किया भी है। इनमें काफी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके अच्छे Marks आए, लेकिन पिछली बार वो आपकी तरह ही निराश हुए थे और इस बार अच्छा स्कोर करके गए हैं, अच्छा स्कोर किया है उन्होंने। तो आपको भी निराश नहीं होना है। अगर जिन स्टूडेंट्स के Marks कम हैं उनको दुखी नहीं होना है, वो अगली बार अच्छा स्कोर कर सकते हैं। ये एग्जाम्पल है उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने पिछली बार जिनके कम Marks थे और उन्होंने इस बार अच्छा स्कोर किया है। तो जिन कैंडिडेट्स के अच्छे Marks हैं, अच्छी रैंक है, उनको कंग्रेचुलेशन, और जिनके अच्छे Marks नहीं आए हैं उनको जरा भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। अभी समय है आपके पास में, एक साल और तैयारी करके अगली बार अच्छा स्कोर कर सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कैटेगरी वाइज कट ऑफ क्या रह सकती है रिजल्ट आने के बाद में। इसमें पूरा एनालिसिस के साथ में मैं आपको बताऊंगा कि कितनी कट ऑफ रह सकती है कैटेगरी वाइज, क्योंकि अभी हमारे पास रैंक आ चुका है। तो आइए, मैं Harsahay चोपड़ा आपका हमारे YouTube channel Chopra education पर स्वागत करता हूं। और सबसे पहले हम एक बार Marks और रैंक के बारे में देख लेते हैं। जो 695 पर 2023 में ऑल इंडिया रैंक है वो 525 है, जबकि 22 में 200 थी। तो आप ये कंपैरिजन देख सकते हैं 23 का 22 के साथ में, ये मैंने यहां पर दिखा दिया है। इसके बाद में 610 इस साल के लिए उनकी ऑल इंडिया रैंक है 23,520 और पिछली साल थी 16,870। 600 पे अब की बार 29,000 रैंक आई है, जबकि पिछली बार 21,160 रैंक थी, यानी कि 9,000 का 600 Marks पर अभी डिफरेंस आ रहा है।
तो ये इस प्रकार से पूरा डाटा आप देख सकते हैं। जो बाकी आपने डाटा देखना है, मेरे पास जो Marks अवेलेबल थे उनकी रैंक मैंने यहाँ दिखाई है। बाकी आप डाटा एनटीए का जो नोटिस आया है उसमें भी Marks और रैंक दिखाया गया है, तो काफी Marks और रैंक आपको वहाँ से मिल जाएँगे। तो इस प्रकार से आप एक बार देख सकते हैं कि कौन से Marks पर कितनी रैंक है, और ये इस बात का आपको पता चल ही गया होगा कि इस बार रैंक काफी हाई रही है। जब रैंक हाई रही है तो कट ऑफ भी हाई रहेगी। तो यहाँ पर हम category wise expected cut off की बात कर लेते हैं कि Result के बाद में क्या कट ऑफ रहेगी। तो इसमें जो हमने कंसीडर किया है उसमें सबसे पहले ऑल इंडिया रैंक, यानी कि ऑल इंडिया रैंक क्या रही है कैंडिडेट्स की, उसको यहाँ पर कंसीडर किया है। यहाँ पर difficulty level of question paper इस ऑल इंडिया रैंक में मर्ज हो गया है, क्योंकि उसके बाद हमारे पास में ऑल इंडिया रैंक आ गई, तो उस ऑल इंडिया रैंक के अकॉर्डिंग ही हम ये डाटा देखेंगे कि किस प्रकार से कितनी कट ऑफ जा सकती है, कौन सी कैटेगरी में कितने Marks पर कॉलेज मिल सकता है लास्ट राउंड में, लास्ट कॉलेज। मैं आपको यहाँ पर राउंड वाइज कट ऑफ बताऊँगा। first round में क्या रह सकती है, second राउंड में कौन सी कैटेगरी में क्या रह सकती है, mop up राउंड में और stray vacancy round में क्या कट ऑफ रह सकती है। इसमें दूसरा जो फैक्टर यहाँ पर हम लेंगे वो seat इंक्रीजिंग का लेंगे, यानी कि इस बार भी काफी सारी सीटें इंक्रीज हो रही हैं। पिछली बार भी काफी सारी seat इंक्रीज हुई थी और कितनी सारे कैंडिडेट अपेयर्ड हुए हैं इस Exam में। तो यहाँ पर हम ये तीन फैक्टर्स को लेकर के ये कट ऑफ हम यहाँ आपको प्रेडिक्ट करेंगे कि कैटेगरी वाइज क्या कट ऑफ रह सकती है। तो कट ऑफ बताने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो all india quota, state, ayush, veterinary सभी के लिए बुक अवेलेबल है। इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इसमें खास बात यह है कि इसमें 2023 के लिए चॉइस लिस्ट दी गई है कि आपको कैसे चॉइस फिल करनी है। इसके बाद में इसमें बॉन्ड की detail, category wise cut off दी गई है, first round, second राउंड सभी राउंड्स की। और इसमें state quota की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी है। स्टेट की Counselling प्रोसीजर के बारे में समझाया गया है। इसमें जो ओपन स्टेट से उसकी fees, सीट्स, कट ऑफ के बारे में भी समझाया गया है। तो ये आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। अब बात करते हैं हम यहाँ पर कट ऑफ की। तो कट ऑफ की अगर हम बात करें तो first round में यूआर कैटेगरी के लिए जो कट ऑफ जा सकती है वो 615 कट ऑफ जा सकती है first round के लिए। first round के लिए 615 कट ऑफ जा सकती है।
यहाँ पर ऑल इंडिया रैंक आप देख देख सकते हैं, जो मैंने आपको पहले ऊपर रैंक भी बताया 615 Marks पर कितनी ऑल इंडिया रैंक है तो आप वहाँ से ऑल इंडिया रैंक देख लें, या फिर जो एनटीए ने नोटिस दिया है, Result के बाद जो नोटिस दिया है, उसमें भी काफ़ी सारे Marks पर काफ़ी सारी रैंक दी गई है तो आपको ये पता लग जाएगा कि 615 पर कितनी रैंक है और कहाँ तक सिलेक्शन हो सकता है। तो first round में 615 रैंक का सिलेक्शन हो सकता है यहाँ पर, सॉरी Marks का सिलेक्शन हो सकता है यहाँ पर। अभी second राउंड की बात करें तो यहाँ 610 610 पर सिलेक्शन हो सकता है second राउंड में। mop up राउंड में यूआर कैटेगरी के लिए 606 Marks पर सिलेक्शन हो सकता है mop up राउंड में, और लास्ट राउंड 605 यानी कि 26,000 जो रैंक है यूआर कैटेगरी की, वहाँ तक सिलेक्शन होने की पॉसिबिलिटी है। 26,000 all India rank, all India 15% quota के लिए सिलेक्शन होने की पॉसिबिलिटी है यूआर कैटेगरी में 605 लास्ट राउंड में। अब बात करें ईडब्ल्यूएस की तो 601 first round में इतना जा सकता है इसमें कट ऑफ, क्योंकि first round में ईडब्ल्यूएस और यूआर में डिफरेंस रहता है, बाद में तो ये डिफरेंस नहीं रहता है, लेकिन first round में ये डिफरेंस ज्यादा रहता है। इसके बाद में 606 second राउंड में जा सकता है और mop up राउंड में 603 Marks पर कट ऑफ जा सकती है और 604 Marks पर, सॉरी यहाँ 605 है, गलती से मैंने यहाँ लिख दिया है 3, तो यहाँ 605 पर जा सकती है कट ऑफ और 604 लास्ट राउंड में कट ऑफ जा सकती है यहाँ पर। अब बात करें हम ओबीसी कैटेगरी की, तो ओबीसी कैटेगरी में 613 पर कट ऑफ जा सकती है first round के लिए, second राउंड के लिए 609 पर जा सकती है, mop up राउंड के लिए 606 पे जा सकती है और लास्ट राउंड में 605 पर कट ऑफ जा सकती है ओबीसी कैटेगरी की। एससी की बात करें तो 500 यानी 1 लाख रैंक तक first round में कट ऑफ जा सकती है, 483 second राउंड में जा सकती है, 478 थर्ड राउंड में जा सकती है mop up राउंड में और 475 लास्ट राउंड में कट ऑफ जा सकती है यहाँ पर। अब बात करते हैं हम एसटी कैटेगरी की, तो एसटी कैटेगरी में 476 से first round की कट ऑफ जा सकती है एसटी कैटेगरी की, 465 second राउंड की कट ऑफ जा सकती है, 447 mop up राउंड की कट ऑफ जा सकती है और 445 जा सकती है stray vacancy round की। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है जो मैंने आपको बताई है, वो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। अब इसमें थोड़ा सा इफेक्ट पड़ सकता है, कॉलेज और भी ओपन होंगी और भी सीट्स इंक्रीज होंगी, उसका भी यहाँ इस पे इफेक्ट पड़ सकता है। इसके बाद में कौन से स्टेट्स के स्टूडेंट अपने स्टेट में ज़्यादा seat ले रहे हैं, high cutoff वाले जो स्टेट्स हैं उनमें ज़्यादा सीटें ले रहे हैं, तो उसका भी फर्क पड़ता है। तो इस प्रकार से ये cutoff रह सकती है लास्ट राउंड तक। first round की, second राउंड की, mop up राउंड की, तीनों की मैंने आपको एक्सपेक्टेड cutoff बता दी है। काफी हाई रैंक गई है। हाई रैंक जाने का मतलब ये है कि अभी जो क्वेश्चन पेपर आया है, क्वेश्चन पेपर में एक केमिस्ट्री ही थोड़ा हार्ड था, बाकी इजी पोर्शन था बायोलॉजी और फिजिक्स का। इसके बाद में जो मेन है वो पिछली बार का बैकलॉग है वो काफी ज्यादा था। बैकलॉग का मतलब पिछली बार जो 595 से लेके 500, 450 ये Marks वाले बच्चे काफी ज्यादा थे, इसकी वजह से भी ये ऑल इंडिया रैंक इंक्रीज हुआ है। एक चीज हमने जब से देखा है, ये क्वेश्चन पेपर में जब से ये बी पार्ट आ रहा है, यानी कि ऑप्शनल क्वेश्चन आ रहे हैं, 15 क्वेश्चन आ रहे हैं, उसमें 10 क्वेश्चन करने होते हैं, तो इसमें तकरीबन स्टूडेंट की ये 10 क्वेश्चन सही हो जाते हैं, उससे भी ये cutoff काफी इंक्रीज हो रही है। ये तीन साल से ऐसा हो रहा है और इन्हीं तीन सालों से पेपर का लेवल भी ठीक होते हुए cutoff थोड़ी सी ज्यादा जा रही है। तो यही कारण है इसका, यही रीजन है कि स्टूडेंट्स के काफी अच्छे Marks आ रहे हैं, पार्ट बी की वजह से भी काफी अच्छे Marks आ रहे हैं, तो ये इंक्रीज हुई है ऑल इंडिया रैंक। अभी किसी भी स्टूडेंट को परेशान होने की जरूरत नहीं है, जिंदगी में अभी बहुत सारे मौके हैं, आप बहुत कुछ कर सकते हैं। यहीं आपकी ये जो दौड़ है वो खत्म नहीं हुई है, अभी आप आगे और दौड़ लगा सकते हैं। और जो आदमी ठोकर खा के गिरता है उसी को दौड़ने में आगे मजा आता है और आनंद की अनुभूति भी उसको बाद में काफी होती है जिंदगी भर के लिए कि मैंने ठोकर खा खा करके दौड़ लगाई है और उस दौड़ में मैं अव्वल आया हूं। तो इसमें ज्यादा आपको दुखी होने की जरूरत नहीं है। आप इस बार और फिर दोबारा तैयारी करके अगले साल अच्छा स्कोर कर सकते हैं। ऐसे बच्चे थे जिनका अभी अच्छा स्कोर आया है, पिछली बार भी उनके साथ ऐसा हुआ था जो आपके साथ हुआ है, कम स्कोर आया है, उन बच्चों के लिए है ये। दूसरा, आपके पास में जिनका कम स्कोर है, आपके पास अपॉर्चुनिटी ये है कि आप अदर कोर्सेज में admission ले सकते हैं, जैसे वेटनरी हो गया, ayush हो गया, bds हो गया, उसके साथ साथ आप तैयारी कर सकते हैं और तैयारी करके अगले साल सिलेक्शन भी ले सकते हैं। मेरे पास इस प्रकार के इस साल भी काफी एग्जाम्पल हैं जिनका ये course करते करते अच्छे Marks आए हैं इसमें। तो आप इसमें ये category wise cutoff मैंने प्रेडिक्ट की है, आप इसके अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि आपका कहां पर सिलेक्शन हो सकता है, आपको रुकना चाहिए या नहीं रुकना चाहिए cutoff, क्योंकि हम जो सोच रहे थे कि cutoff 595 तक चली जाएगी, लेकिन ऐसा रैंक आने के बाद ऐसा महसूस नहीं हो रहा है। ये cutoff जनरल कैटेगरी की 605 के नियर बाई लास्ट राउंड तक रहने की पॉसिबिलिटी है।
इसके बारे में और कोई अपडेट मिलेगा तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। ये चैनल आपके लिए जब आप mbbs करेंगे तब भी काफी काम आएगा और अभी भी जब तक आपका सिलेक्शन नहीं होता है तब तक भी काफी काम आएगा, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। mbbs रिलेटेड भी हमारे पास में इंफॉर्मेशन रहती है, चैनल पे अपलोड करते हैं। अदर इंफॉर्मेशन भी हम नीट रिलेटेड अपलोड करते रहते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।